है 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 आज हम लोग जा रहे हैं एक गाउं है बोरोला जो कि जो अरहाट से लगबाग एक गंटे की दूरी पर है तो मन भी कर रहा था मेरा की थोड़ा हरी बड़ी घास देखूं पेड़ पौदे देखूं पहाड देखूं तो शांती ने बोला चलो चलते हैं क्योंकि हमें तो हम लोग बैटे बहुत थक गए खूदा से रुग गए हैं यह में एक सीट मिल यहां पर और शांती पता नहीं क्या रूने में लगे हैं क्या रून रहे हो कडी पत्य के जैनल है पूरा चाई पत्ते के पेड़ डोनने में लगे हो है क्योंकि हम एक पौदा लेके जाएं अच्छी बिश्बार है और यह रहे पहाड चाय पत्ती तोड़ रहे हैं और वहां पर चाय पत्ती तोड़ रहे हैं दिलोग तो इस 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 ब्लू वाले टी फिन में ना पोहा लेकर आई थी थोड़ा सा आज कल जादा भूख लग रही है मुझे मिन दुकान यह हमारी पिकनिक स्वार्ट यह समझे पिकनिक स्वार्ट जैसा है समझे पास में बताने कि इस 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 बनाया हुआ है अच्छा सा और इस घरवर बुनियों पे तो ठंड लग रहे हैं यहां भाग पहाड आए सामने को बैट के ऐस यह उसके बाद यहां से अरगे निकलेगगे रहें नहीं है स्वार्ट में जा रहे हैं ज्यादा को फुरूटी टाइप है क्या पर नहीं है तो है कि बहुत दिनों के राद आयों है यहां लाओ मुझे भी तो नो चुन्मून अच्छा बन गया नहीं है और यहां पहुंचते ही जनाब चेक करने लगे कि सोफे की हाइट कितनी होनी जाहिए पैटने में कमपोटेबल है यह नहीं गाओ दीदी ने बनाया आप काईए है और दूध मूड़ी और गुड़ है हां अच्छा अच्छा बनाया तो हम लोग आये थे भाईया के पास जो मैंने फर्नीचर बनवाय था उसकी साइट टेबल नहीं बनवाई थी तो मुझे टाइम ही ने कुला था बने का था थोड़ा सा फ्री होगे थे तो मैं से चलते हैं और भाईया सोफा बखा रहे हैं और कुछ सोफा दानिंग टेबल के लिए भी ओडर दिना था थोड़ा साइडिया लेना था थोड़ा बजट बनेगा तो बनवाएंगे लोग लड़ जगड़के हम लोग तो नहीं मैं लड़के आया हूँ और बया को मैंने बोल दिया है कि हमारा थो पैड का साइट टेबल है वो तेयार कर पैड़ के बहुत सारे पेड़ थे चोटे से पौदे हमें तोले कि आदे और यहां हमें मिलिया था कड़ी पत्ते का पौदा यह आके अलप से कहीं देखो जगा दूड रहे हैं कहां लगाना इसको शित्री भीया होते तो लगा देते है अब शान्तिव करने पड़े कि मशक पैंगा यह थे तैंगा है लेकिन दूसरा दूसरा वर्जन अच्छा मैं सोच रही निबू है वर्टी निबू तभी मुट थे निबू है हमारा करी पत्ता का पौदा रोपन कर दिया है हमने पर अब हो गया नहीं यह कुछ अब ही हो चुके है शाम साड़े चार या पांच बजी रहे हैं हम लोग थोड़ा सा फ्रेशन अप हो गए उसके बाद हम लोग ने सोचा कि नीचे जाएं और अपना करी पत्ता का पौदा देख लेता है उसने जड़ पकड़ी है कि नहीं यह जणाब बीजी और फोन में देखके आओ नीचे और उसके बाद हम दो देखते हैं साइड में जाएंगे नर्सरी यह जाएंगे कट्यल का पेड़ है वहां से एक कट्यल लेने कोशिश करेंगे अकर दीजी ने दे दिया है तो इस सो मच बीजी निच ओम यह रहा हमारा करीपता हरे हां कहां गया है नहीं होगा यह पत्ते तो सही है उपर वाले तो वैसे ही सूग गय थे हम मौसम बहुत अच्छा हो गया भी दिन पर धूख थी अब अभी धूख कम हो गई है उत्वाठन अखंडा हो गया है और शांती की नजर है उस पटेल के पेड़ पर काटने के लिए कून चूसे ही तुम्हारा भी अबस बस बस एक ने जामुन की चोटी बहन भूग लिए यह क्या किला दिया जामुन के नाव है पर अलग से चारा रहा है जामुन के अच्छा टेस्ट चाता है ना कि अकेली कहां जा रहे है हमीन शाथ लेल तहां चारा है को हां यह पी तक अच्छे ईड्रेगन है यह फल है कोई आण ड्रेगन फुरूट है यह इसका पेड़ के असा यह वह फिर अलग शेप में आ हमारा हो चुका है पच का क्योंकि वह भाईया ने बोला है कि दो चार दिन के बाद कटेहल तोड़ेंगे और तब देखेंगे कोपी ममनी को बला रही है तो हम लोगों को खली हां जाना पड़ रहा है नहीं तो आज में शायद शाम को कटेहली सब्जी ही बनाती है तो टिट्स करने पड़ेगी बारिश की वज़े से बहुत बड़ी बड़ी घास हो गई है तो यहां पर कीडे में खोड़े भी बहुत आते हैं कि बोड़ा साथ रान दखना प्रता है मैं नहीं जारी आप जाओ और मुझे तोड़के कि लाओ एक पका हुआ तोड़के लाना टेस्ट कर तोड़के ठीक है कि इस पेड़के जामुन के नहीं लाओ काले वाले ना तू वही लेना बाद में जब पक जाएंगे तब आराम सखाएंगे तो यह रही जामुन थोड़ी सी पकियों ही सारी नहीं पकियां भी तीर तीरे पक रही हैं हम् टीरे पारी पर बहुत मतलins को यह जामुन इंगे नए मेरा beauty नहीं मे जामुन लाओ हुए जामुन कहाने लोगते ताल राओ चाएंगे से बाद पर बहुत होड़ी जामुन आसा है हमारी जो हमारी नहीं मेरी मिरे को जामुन बहुत पसंद है मेरा बहुत मंताभ जामुन तोलो टेस्कषग एक लिए मिल गइए पाद जामुन की जोगोज है खतम है लाई है इसना मतलब युक्या जामुन लगेगे और हमको घणकाने के ली नी थी ताजी ताजी मिलेगे यह देखो यह बिनने में लगे हैं आम पक्डी है क्या यह विचारे आम गिर चुके हैं यहां पर नीचे अच्छा है अब पानी पैर चले जाएगा ना मेरे को मत बिला रहा है मैं तो नहीं आओंगी मदद करने तुमारे यह देखो कैसे खराब हुए हैं आम सारे गिर गिर के सड़ सड़ गए हैं पूरे मेरे को इतना दुख हो रहा है नहीं आम देखके इतना खराब लूंगा मैया बहरी हैं इंदर ओ आहां एक रही को ओ लात मीजस्ट लालच बढ़ रहा है एमारा जामुन का बस यह तीन ही जोड़ों है मच्छर बहुत हैं यहाँ पर क्योंकि बर्सात की वजय से पानी जमा होता है और मच्छरी मच्छर और तंदिर कम लिमें इस मौसम की पहली वाप पहली जो जामुन होती है ना वो खाई है और अभी तो इक अब तक हो जाएंगी रगवो जो लाइम है ना दस तक हो जारी दस तक मेहनत कफल मीठा जामुन ना मेहनत कफल जामुन लो जामुन भी खा ली अपका टेल जम बलेगा तब उसकी सबजी पनाऊंगी आप लोग साथ रासे पीश शेयर करूंगी बट फिलाल के लिए इतना ही अपना ख्याल हस्ते रही है खुश रही है और मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में फिल दें टेक्या बाइब जाम क्यों खाये मज़े कीजिये